हेलो फ्रेंड्स, आज के इस नए वीडियो में आप लोगों का एक बार फिर से स्वागत है। दोस्तों, इस वीडियो में सामान्य ज्ञान से संबंधित प्रश्नों को डिस्कस करने जा रहा हूं। तो दोस्तों, वीडियो में आप लास्ट तक बने रहिए। सभी तरह के प्रतियोगी परीक्षाओं में आपको ये प्रश्न मदद करने वाला है। तो दोस्तों, वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और शेयर जरूर कीजिएगा। और चैनल पे अगर आप पहली बार आए हैं तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए, क्योंकि इसी तरीके का नॉलेजेबल, इंटरेस्टिंग और सामान्य ज्ञान से संबंधित वीडियो हर दिन चैनल पे अपलोड किया जाता है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो को आप शुरू करते हैं। सिखों के किस गुरु का जन्म पटना साहिब में हुआ था? आपको बताना है कि सिखों के वो कौन से गुरु थे जिनका जन्म पटना साहिब में हुआ था। तो दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन बी, गुरु गोविंद सिंह। यानी कि गुरु गोविंद सिंह वो सिखों के गुरु थे जिनका जन्म पटना साहिब में हुआ था। और दोस्तों गुरु गोविंद सिंह सिखों के दसवें और अंतिम गुरु थे और इनका जन्म 5 जनवरी 1666 को हुआ था। अगला प्रश्न है, सिख गुरु अर्जुन देव किसके शासनकाल में थे? तो दोस्तों सिख गुरु अर्जुन देव जहांगीर के शासनकाल में थे। दोस्तों शाहजहां, जहांगीर, हुमायूं और अकबर ये चारों मुगल शासक थे। खालसा की स्थापना किसने की? तो दोस्तों यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन सी, गुरु गोविंद सिंह। खालसा की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी। रंगोली भारत के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है? दोस्तों यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है कि रंगोली भारत के किस राज्य या किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला शैली है। तो इसका सही उत्तर होगा ऑप्शन ए, महाराष्ट्र। अब दोस्तों एक बार मानचित्र में देख लेते हैं महाराष्ट्र कहाँ पे है। तो दोस्तों आपको ये पूरा येलो कलर में जो दिख रहा है ये महाराष्ट्र राज्य है और महाराष्ट्र राज्य का जो राजधानी है वो है मुंबई और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं उद्धव बाला साहेब ठाकरे। मधुबनी लोक कला बहुत ही इंपॉर्टेंट ये प्रश्न है, किस राज्य से संबंधित है? तो दोस्तों मधुबनी लोक कला Bihar राज्य से संबंधित है। अब दोस्तों मैप में Bihar कहाँ पे है? तो दोस्तों मैप में Bihar यहाँ पे है। और एक बार आप ये भी देख लीजिए कि Bihar के पड़ोसी राज्य कौन-कौन से हैं। तो दोस्तों Bihar के पड़ोसी राज्य हैं उत्तर प्रदेश, वेस्ट बंगाल, झारखंड। और दोस्तों इस ओर यानी कि यहाँ पे भारत के नॉर्थ में नेपाल है। तो ये भी कई बार पूछा जाता है कि Bihar के नॉर्थ में, साउथ में, ईस्ट और वेस्ट में कौन-कौन से राज्य हैं या देश हैं, तो इसको भी आपको याद रखना है। और दोस्तों Bihar की राजधानी है पटना और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं नीतीश कुमार। सबसे बड़ा महाकाव्य महाकाव्य है महाभारत, रामायण, फेयरी क्वीन या इनमें से कोई नहीं। तो दोस्तों सबसे बड़ा महाकाव्य है महाभारत, तो ऑप्शन ए यहाँ पे सही है।
किसके शासनकाल में राजकीय धर्म इस्लाम समाप्त किया गया था? दोस्तों अकबर, शेरशाह, बाबर या शाहजहां, चार ऑप्शन दिए हुए हैं और आपको बताना है कि इनमें से किसके काल में राजकीय धर्म इस्लाम समाप्त किया गया था। तो दोस्तों इसका सही उत्तर है ऑप्शन ए अकबर। दोस्तों अकबर मुगल शासक थे। बौद्ध धर्म को मानने वालों की सर्वाधिक संख्या किस राज्य में है? यानी कि यहाँ पूछा जा रहा है कि भारत के किस राज्य में सबसे ज़्यादा बौद्ध धर्म को मानने वाले लोग रहते हैं। तो यहाँ पे सही उत्तर है ऑप्शन ए महाराष्ट्र। ओनम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? दोस्तों बहुत इंपॉर्टेंट प्रश्न है, ये पूछा जाता है बार बार। ओनम किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? तो दोस्तों ओनम केरल का प्रमुख त्यौहार है। तो यहाँ पे ऑप्शन बी सही है। अब दोस्तों एक बार मैप में देख लीजिए कि केरल कहाँ पे है। तो दोस्तों मैप में केरल है यहाँ पे, ये देखिए येलो कलर में जो आपको दिख रहा है, और केरल से सटे राज्य हैं कर्नाटक और यहाँ पे है तमिलनाडु, और इस साइड पूरा सी है, यानी कि पानी से घिरा हुआ है। और दोस्तों केरल की कैपिटल सिटी है तिरुवनंतपुरम, यानी कि केरल की राजधानी है तिरुवनंतपुरम, और यहाँ के सीएम यानी कि मुख्यमंत्री हैं पिनाराई विजयन। पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है? अब आपको बताना है कि पोंगल किस राज्य का प्रमुख त्यौहार है। तो दोस्तों पोंगल तमिलनाडु राज्य का प्रमुख त्यौहार है। तो यहाँ पे ऑप्शन डी सही है, तमिलनाडु। अब दोस्तों तमिलनाडु की राजधानी, तो दोस्तों तमिलनाडु की राजधानी है चेन्नई, और यहाँ के मुख्यमंत्री हैं ई पलानीस्वामी। अब एक बार देख लीजिए कि तमिलनाडु कहाँ पे है मैप में। तो दोस्तों तमिलनाडु यहाँ पे है, ये देख लीजिए। तो दोस्तों आपको मानचित्र देखना आना चाहिए कि कौन सा राज्य कहाँ पे स्थित है या किस राज्य के आ, मतलब अगर जैसे तमिलनाडु है तो ये किस किस राज्य से बॉर्डर शेयर कर रहा है। तो ये बहुत ही बेसिक प्रश्न होते हैं, तो आपको आना चाहिए। और ख़ासकर Bihar से संबंधित तो आपको पता होना चाहिए कि Bihar के आ, उत्तर में क्या है, दक्षिण में क्या है, पूर्व में क्या है, पश्चिम में क्या है, आपको ये सब याद होना चाहिए। बैसाखी किस राज्य की प्रमुख त्यौहार है? अब आपको बताना है कि बैसाखी नाम बताना है कि किस राज्य की प्रमुख त्यौहार है। तो दोस्तों बैसाखी पंजाब का प्रमुख त्यौहार है। अब दोस्तों पंजाब कहाँ पे है एक बार देख लीजिए। तो दोस्तों पंजाब यहाँ पे आप येलो कलर में देख सकते हैं। पंजाब की राजधानी है चंडीगढ़ और यहाँ के चीफ मिनिस्टर है, मुख्यमंत्री है कैप्टन अमरिंदर सिंह। लोसांग, लोसांग उत्सव मनाया जाता है सिक्किम में, तिब्बत में, तमिलनाडु में या इनमें से कहीं नहीं। तो दोस्तों लोसांग उत्सव मनाया जाता है सिक्किम में, तो यहाँ पे ऑप्शन ए सही है। अब दोस्तों एक बार सिक्किम देख लीजिए कहाँ पे है। तो दोस्तों सिक्किम एकदम यहाँ पे है, ये देखिए येलो कलर में आपको दिख रहा होगा। एक बार और मैं छोटा करके ये देखिए यहाँ पे है, येलो कलर में जो आपको दिख रहा है ये सिक्किम है। दोस्तों सिक्किम की राजधानी है गैंगटॉक और यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं उनका नाम है प्रेम सिंह तमांग।
ईसा मसीह के जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है, कौन सा त्यौहार मनाया जाता है, आपको ये बताना है। गुड फ्राइडे, क्रिसमस, ईस्टर या पाम संडे। तो दोस्तों ईसा मसीह के जन्मदिन जन्मदिन के रूप में मनाया जाता है क्रिसमस 25 दिसंबर को। ईसा मसीह के पूर्ण जीवित होने की स्मृति में मनाने जाने वाला त्यौहार है, यानी कि आपको त्यौहार का नाम बताना है जो कि मनाया जाता है ईसा मसीह के पूर्ण जीवित होने के स्मृति में। तो दोस्तों ये त्यौहार का नाम है ईस्टर। तो यहाँ पे ऑप्शन सी एकदम सही है। सो दोस्तों आज के इस वीडियो में बस इतना ही। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर वीडियो पसंद आया है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। और दोस्तों चैनल को अगर अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। दोस्तों अगले वीडियो में मिलता हूँ कुछ और क्वेश्चंस के साथ, तब तक के लिए बाय बाय।